हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, Yeh Rishta Kya Kehlata Hai के लीडिंग actor Karan Mehra की वाइफ निशा रावल ने अपने ही हस्बैंड करण मेहरा पर डोमेस्टिक वायलेंस और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का केस दर्ज किया है। दोस्तों, बहुत बड़ी खबर थी। दोस्तों, निशा रावल ने बताया कि उनके हस्बैंड करण मेहरा ने उन्हें पुश किया, जहां जाके वो दीवार से टकराई, उन्हें स्टिचेज आई। बहुत बड़ी खबर थी। उसके बाद वो अब डिवोर्स चाहती हैं। दोस्तों, अब कई दिनों बाद निशा रावल ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट डाला है, जहां पे उन्होंने लाइफ और स्ट्रेंथ की बातें की है। दोस्तों, ये पोस्ट उन्होंने इस तरह किया है कि ये समझने वाली बात है कि वो क्या कहना चाहती हैं। मैं बताता हूँ कि निशा ने लिखा क्या है। निशा ने लिखा है, stepped out that door that had those chain of inhibition clawing my strength through my bones. इन्होंने दोस्तों यहाँ पे पेन की बात की है, जो सफ़र की बात की है, जो अभी तक वो भुगत रही हैं रिलेशनशिप में। उसके बाद लिखती हैं, did not leave my old self behind. उन्होंने अपने आप को खोया नहीं है अभी तक। Just carried it on my newly found shoulders. यहाँ पे दोस्तों वो अपने बच्चे की बात कर रही हैं। Those strength I wasn't aware of. दोस्तों, ये अपने स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं, अपने बच्चे की बात कर रहे हैं कि कितना ज़्यादा उनको अपने बच्चे से स्ट्रेंथ मिल रहा है कि वो ये जो रिलेशनशिप है या जो मोमेंट से गुजर रही हैं उसको वो फाइट कर रही हैं, उससे जूझ रही हैं, उससे जस्टिस मांग रही हैं। A moment to thank my body, my mind and soul to never have left my side. इन्होंने बात की है कि दोस्तों मैं थैंकफुल हूँ मेरे माइंड, बॉडी और मेरे सोल का, जो मेरे हमेशा साथ रहा है, जिसने मुझे हमेशा पॉजिटिविटी दिया है। I am my own bestie for life, keeping the faith, hashtag Nisha Rawal diaries. दोस्तों, ये बात शेयर की है, बहुत, बहुत ही हिडन पोस्ट किया है दोस्तों। इसमें समझने वाली बात है कि निशा क्या कहना चाहती हैं, क्या फील करना चाहती हैं। दोस्तों, आगे अभी केस पे कोई नया अपडेट आया नहीं है कि ये, अ, अभी ये केस किस तरफ जा रहा है, बट जैसे ही कोई अपडेट रहेगा मैं आपको पहले की तरह देता रहूँगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करके कमेंट करें।